गायत्री गीता। वेदमाता गायत्री का मंत्र छोटा सा है, उसमें 24 अक्षर हैं, पर इतने थोड़े में ही अनंत ज्ञान का समुद्र भरा पड़ा है। जो ज्ञान गायत्री के गर्भ में है वो इतना सर्वांगपूर्ण एवं परिमार्जित है कि मनुष्य यदि उसे भली प्रकार समझ ले और अपने जीवन में व्यवहार करे तो उससे लोक परलोक सब प्रकार से सुख शांतिमय बन सकते हैं। आध्यात्मिक और सांसारिक दोनों ही दृष्टिकोण से गायत्री का संदेश बहुत ही अर्थपूर्ण है। उसे गंभीरतापूर्वक समझा और मनन किया जाए तो सद्ज्ञान का अविरल स्रोत प्रस्फुटित होता है। यहाँ संक्षिप्त सा गायत्री मंत्रार्थ दिया जाता है। यही गायत्री गीता है।
ओमित्येव सुनामधेयमनघं विश्वात्मनो ब्रह्मणः सर्वेष्वेव हि तस्य नामासु वसोरेतत्प्रधानं मतम्। यं वेदा निगदन्ति न्यायनिरतं श्रीसच्चिदानन्दकं लोकेशं समदर्शिनं नियमनं चाकारहीनं प्रभुम्।
अर्थ, जिसको वेद न्यायकारी, सच्चिदानंद, सर्वेश्वर, समदर्शी, नियामक, प्रभु और निराकार कहते हैं, जो विश्व में आत्मा रूप से उस ब्रह्म के समस्त नामों में श्रेष्ठ नाम, पाप रहित, पवित्र और ध्यान करने योग्य है, वह ओम ही मुख्य नाम माना गया है। भावार्थ, परमात्मा को प्राप्त करने और प्रसन्न करने का मार्ग उसके नियमों पर चलना है। वो निंदा स्तुति से प्रभावित नहीं होता, वरन कर्मों के अनुसार फल देता है। परमात्मा को सर्वत्र व्यापक समझकर गुप्त रूप से भी पाप नहीं करना चाहिए। प्राणियों की सेवा करना परमात्मा की ही पूजा करना है। परमात्मा को अपने अंतस में अनुभव करने से आत्मा पवित्र होती है और सत्य, चैतन्यता तथा आनंद की अनुभूति होती है।
भूर्वै प्राण इति ब्रुवन्ति मुनयो वेदान्तपारं गताः। प्राणः सर्वविचेतनेषु प्रसृतः सामान्यरूपेण च। एतेनैव विषेध्यते हि सकलं नूनं समानं जगत्। द्रष्टव्यः सकलेषु जन्तुषु जनैर्नित्यं ह्यसुसच्चात्मना।
अर्थ, मुनि लोग प्राण को भू कहते हैं। ये प्राण समस्त प्राणियों में सामान्य रूप से फैला हुआ है। इससे सिद्ध है कि यहाँ सब समान हैं। अतएव सब मनुष्यों और प्राणियों को अपने समान ही देखना चाहिए। भावार्थ, अपने समान सबको कष्ट होता है, इसलिए किसी को सताना नहीं चाहिए। दूसरों के प्रति वही व्यवहार करना चाहिए जो हम दूसरों से अपने लिए चाहते हैं। सब में समत्व की दृष्टि रखनी चाहिए। कुल, वंश, देश, जाति, समुदाय, स्त्री, पुरुष आदि भेदों के कारण किसी को नीचा ऊंचा, छोटा बड़ा नहीं समझना चाहिए। उच्चता और नीचता का कारण तो भले बुरे कर्म ही हो सकते हैं।
भुवर्नाशो लोके सकलं विपदां वै निगदितः कृतं कार्यं कर्तव्यमिति मनसा चास्य करणम्। फलाशां मर्त्या ये विदधति न वै कर्मनिरताः लभन्ते नित्यं ते जगति हि प्रसादं सुमनसाम्।
अर्थात संसार में समस्त दुखों का नाश ही भुव कहलाता है। कर्तव्य भावना से किया गया कार्य ही कर्म कहलाता है। परिणाम में सुख की अभिलाषा को छोड़कर जो कार्य करते हैं वे मनुष्य सदा प्रसन्न रहते हैं। भावार्थ, मनुष्य का अधिकार कार्य करना है, फल देने वाला ईश्वर है। अमुक वस्तु प्राप्त होने पर ही सुख माना जाए, ऐसा सोचने के बजाय ऐसा सोचना चाहिए कि कर्तव्य पालन ही हमारे लिए आनंद का सर्वोत्तम केंद्र है। जो अपने कर्तव्य कर्म को ही लक्ष्य मान लेता है, वो कर्मयोगी हर घड़ी सुखी रहता है। जो इच्छित फल की आशा के लिए लटका रहता है, उस तृष्णावान को सदा सत्कर्म करते रहना चाहिए। गीता के कर्मयोग का यही तत्व है।
स्वरेशो वै शब्दो निगदति मनः स्थैर्यकरणं तथा सौख्यं स्वास्थ्यं ह्युपदिशति चित्तस्य चलतः। निमग्नत्वं सत्यव्रतसरसि चाचक्षति उत त्रिधां शान्तिं ह्येतां भुवि च लभते संयमरतः।
अर्थ, स्व ये शब्द मन की स्थिरता का निर्देश करता है। चंचल मन को सुस्थिर और स्वस्थ रखो, ये उपदेश देता है। सत्य में निमग्न रहो, ये कहता है। इस उपाय से संयमी पुरुष तीनों प्रकार की शांति को प्राप्त करते हैं।
भावार्थ, अनिश्चित परिस्थिति प्राप्त होने पर प्रायः मनुष्य शोक, दुख, क्रोध, द्वेष, दीनता, निराशा, चिंता, भय, बेचैनी आदि से उद्विग्न होकर अपना मानसिक संतुलन खो बैठते हैं और अनुकूल परिस्थिति प्राप्त होने पर अहंकार, मद, उद्दंडता, खुशी में फूलकर अस्वाभाविक आचरण करना, इतराना, अपव्यय, शेखी आदि से ग्रस्त हो जाते हैं। ये दोनों ही स्थितियां एक प्रकार का नशा या ज्वर हैं। ये विवेक को अंधा कर देते हैं, जिससे विचार और कार्यों की उचित श्रृंखला नष्ट भ्रष्ट हो जाती है और आदमी अंधा तथा बावला बन जाता है। इन सत्यानाशी तूफानों से आत्मा की रक्षा करने के लिए मन को स्थिर, संतुलित, स्वच्छ एवं सत्य प्रेमी बनाना चाहिए, तभी मनुष्य को आत्मिक, बौद्धिक तथा शारीरिक शांति मिल सकती है।
ततो वै निष्पत्तिः स भुवि मतिमान् पण्डितवरः। विजानन् गुह्यं यो मरण जीवनयोस्तदखिलम्। अनन्ते संसारे विचरति भयासक्तिरहित तथा निर्माणं वै निजगति विधीनां प्रकुरुते।
अर्थात तत् शब्द यह बतलाता है कि इस संसार में वही बुद्धिमान है जो जीवन और मरण के रहस्य को जानता है, भय और आसक्ति रहित जीता है और अपनी गतिविधियों का निर्माण करता है। भावार्थ, मृत्यु सदा सिर पर खड़ी नाचती रहती है। इस समय सांस चल रही है, अगले ही क्षण बंद हो जाए, इसका क्या ठिकाना है। ये सोचकर इस सुर दुर्लभ मानव जीवन का श्रेष्ठतम उपयोग करना चाहिए और थोड़े जीवन में क्षणिक सुख के लिए पाप क्यों किए जाएं, जिससे चिरकाल तक दुख भोगने पड़े, ऐसा विचार करना चाहिए। यदि विद्याध्ययन, समाज सुधार, धर्म प्रचार आदि श्रेष्ठ कार्य करने हों तो ऐसा सोचना चाहिए कि जीवन अखंड है। यदि इस शरीर से यह कार्य पूरा न हो सका तो अगले में पूरा करेंगे। ये निर्विवाद है कि जो इस जीवन का सदुपयोग कर रहा है उसे मृत्यु के पश्चात आनंद ही मिलेगा। परलोक, पुनर्जन्म आदि में सुख ही प्राप्त होगा। पर जो इन जीवन क्षणों का दुरुपयोग कर रहा है उसका भविष्य अंधकारमय है। इसलिए जो बीत चुका है उसके लिए दुख न करते हुए शेष जीवन का सदुपयोग करना चाहिए।
सवितुस्तु पदं वितनोति ध्रुवं मनुजो बलवान् सवितेव भवेत्। विषया अनुभूतिपरिस्थितयस्तु सदात्मन एव गणेदिति सः।
अर्थात सवितुः ये पद बतलाता है कि मनुष्य को सूर्य के समान बलवान होना चाहिए और सभी विषय तथा अनुभूतियां अपनी आत्मा से ही संबंधित हैं, ऐसा विचारना चाहिए। भावार्थ, सूर्य को वीर्य और पृथ्वी को रज कहा जाता है। सूर्य की शक्ति से संसार की सब क्रियाएं होती हैं। इसी प्रकार आत्मा अपनी क्रियाशीलता द्वारा विविध प्रकार की परिस्थितियां उत्पन्न करती हैं। प्रारब्ध, भाग्य, दैव आदि भी अपने प्राचीन कर्मों का ही परिपाक मात्र है। इसलिए अपने लिए जैसी परिस्थिति अच्छी लगती है उसी के योग्य अपने को बनाना चाहिए। अपना भाग्य निर्माण करना हर मनुष्य के अपने हाथ में है, इसलिए आत्मनिर्माण की ओर ही सबसे अधिक ध्यान देना चाहिए। बाहर की सहायता भी अपने अंतरंग स्थिति के अनुकूल ही मिलती है। मनुष्य को तेजस्वी, बलवान, पुरुषार्थी बनना चाहिए। स्वास्थ्य, विद्या, धन, चतुरता, संगठन, यश, साहस, सत्य, इन आठ बलों से अपने को सदैव बलवान बनाने का प्रयत्न करना चाहिए।
वरेण्यञ्चेतद्वै प्रकटयति श्रेष्ठत्वं मनीषं सदा पश्येच्छ्रेष्ठं मननमपि श्रेष्ठस्य विदधीत। तथा लोके श्रेष्ठं सरलमनसा कर्म च भजेत् तदित्थं श्रेष्ठत्वं व्रजति मनुजः शोभितगुणैः।
अर्थात वरेण्य ये शब्द प्रकट करता है कि प्रत्येक मनुष्य को नित्य श्रेष्ठता की ओर बढ़ना चाहिए। श्रेष्ठ देखना, श्रेष्ठ चिंतन करना, श्रेष्ठ विचारना, श्रेष्ठ कार्य करना, इस प्रकार से मनुष्य को श्रेष्ठता प्राप्त होती है। भावार्थ, मनुष्य वैसा ही बनता है जैसे उसके विचार होते हैं। विचार सांचा है और जीवन गीली मिट्टी। जैसे विचारों में हम डूबे रहते हैं, हमारा जीवन उसी सांचे में ढलता जाता है। वैसे ही आचरण होने लगते हैं, वैसे ही साथी मिलते हैं, उसी दिशा में जानकारी, रुचि तथा प्रेरणा मिलती है। इसलिए यदि अपने को श्रेष्ठ बनाना है तो सदा श्रेष्ठ मनुष्यों के संपर्क में रहना, श्रेष्ठ पुस्तकें पढ़ना, श्रेष्ठ बातें सोचना, श्रेष्ठ घटनाएं देखना, श्रेष्ठ कार्य करना आवश्यक है। दूसरों में जो श्रेष्ठताएं हों उनकी कद्र करना और उन्हें अपनाना, श्रेष्ठता में श्रद्धा रखना, ये सब बातें उन लोगों के लिए बहुत आवश्यक हैं जो अपने को श्रेष्ठ बनाना चाहते हैं।
भर्गो व्याहरते पदं हि नितरां लोकः सुलोको भवेत्। पापे पापविनाशने त्वविरतं दत्तावधानो वसेत्। दृष्ट्वा दुष्कृतिदुर्विपाक निचयं तेभ्यो जुगुप्सेद्धि च तन्नाशाय विधीयतां च सततं संघर्षमेभिः सह।
अर्थ, भर्गो ये पद बताता है कि मनुष्य को निष्पाप बनना चाहिए, पापों से सावधान रहना चाहिए, पापों के दुष्परिणामों को देखकर उनसे घृणा करें और निरंतर उनको नष्ट करने के लिए संघर्ष करता रहे। भावार्थ, संसार में जितने दुख हैं पापों के कारण हैं। अस्पतालों में, जेलखानों में तथा अन्यत्र नाना प्रकार के कष्टों से पीड़ित मनुष्य अब के या पुराने पापों से ही दुख भोगते हैं। नरक में भी पापी ही त्रास पाते हैं। संत और परोपकारी पुरुष दूसरों के पापों का बोझ अपने सिर पर लेकर दुख उठाते हैं और उन्हें शुद्ध करते हैं। चाहे दूसरों का दुख कोई संत सहे, चाहे पापी स्वयं सहे, हर हालत में दुखों का कारण पाप ही है। इसलिए जिन्हें दुख का भय है और सुख की इच्छा है, उन्हें चाहिए कि पापों से बचें और भूतकाल के पापों के लिए प्रायश्चित करें। पापों से सावधानी रखना और उन्हें भीतर बाहर से नष्ट करने के लिए संघर्ष करना, ये बहुत बड़ा पुण्य कार्य है, क्योंकि इससे अगणित प्राणी दुखों से छुटकारा पाकर सुखी बनते हैं। निष्पापता में ही सच्चे आनंद का निवास है।
देवस्येति तु व्यकारोत्य अमरतां मर्त्योऽपि सम्प्राप्यते। देवानामिव शुद्धदृष्टिकरणात् सेवोपचाराद्भुवि। निःस्वार्थं परमार्थकर्म करणात्तदीनाय दानात् तथा बाह्याभ्यन्तरमस्य देवभुवनं संसृज्यते चैव हि।
अर्थ, देवस्य यह पद बताता है कि मरण धर्मा मनुष्य भी अमरता अर्थात देवत्व को प्राप्त कर सकता है। देवताओं के समान शुद्ध दृष्टि रखने से, प्राणियों की सेवा करने से, परमार्थ कर्म करने से, निर्बलों की सहायता करने से मनुष्य के भीतर और बाहर देवलोक की सृष्टि होती है। भावार्थ, परमात्मा की बनाई हुई इस पवित्र सृष्टि में जो कुछ है पवित्र और आनंदमय ही है। इस सृष्टि को, संसार को प्रसन्नता की दृष्टि से देखना, उसमें मनुष्यों द्वारा उत्पन्न की गई बुराइयों को दूर करना और ईश्वरीय श्रेष्ठताओं को विकसित करना, प्रचलित करना देव कर्म है। इस देव दृष्टि को धारण करने से मनुष्य देवता बन सकता है।
जो अपने को शरीर न समझकर आत्मा अनुभव करता है वो अमर है। उसके पास से मृत्यु का भय दूर हो जाता है। प्राणियों को प्रेम और आत्मीयता की पवित्र दृष्टि से देखना, अपने आचरणों को पवित्र रखना, अपने से निर्बलों को ऊंचा उठाने के लिए अपनी शक्ति का दान करना, ये देवत्व है। इन गुण वालों के लिए ये भूलोक भी देवलोक के समान आनंदमय बन जाता है।
धीमहि सर्वविधं शुचिमेव शक्तिचयवयमित्युपदिष्टाः नो मनुजो लभते सुखशान्तिम् अनेन विनेति वदन्ति हि वेदा।
अर्थात धीमहि का आशय है कि हम लोग हृदय से सब प्रकार की पवित्र शक्तियों को धारण करें। वेद कहते हैं कि इसके बिना मनुष्य सुख शांति को प्राप्त नहीं होता। भावार्थ, संसार में भौतिक शक्तियां अनेक हैं। धन, पद, वैभव, राज्य, शरीर बल, संगठन, शस्त्र, विद्या, बुद्धि, चतुरता, कोई विशेष योग्यता आदि के बल पर लोग ऐश्वर्य और प्रशंसा प्राप्त कर लेते हैं, पर ये अस्थायी होती है। इनसे सुख मिल सकता है, पर वो छोटे-छोटे आघात में ही नष्ट भी हो सकता है। स्थायी सुख आध्यात्मिक पवित्र गुणों में है, जिन्हें दैवी संपदाएं या दिव्य शक्तियां भी कहते हैं। निर्भयता, विवेक, स्थिरता, उदारता, संयम, परमार्थ, स्वाध्याय, तपश्चर्या, दया, सत्य, अहिंसा, नम्रता, धैर्य, अद्रोह, प्रेम, न्यायशीलता, निरालस्य आदि दैवी गुणों के कारण जो सुख मिलता है उसकी तुलना किसी भी भौतिक संपदा से नहीं हो सकती। इसीलिए अपनी दैवी संपदाओं का कोष बढ़ाने का प्रयत्न करते रहना चाहिए।
धियो मत्योन्मथ्यागमनिगममन्त्रान् सुमतिमान् विजानीयात्तत्त्वं विमलनवनीतं परमिव। यतोऽस्मिन् लोके वै संशयगत विचारस्थलशते मतिः शुद्धैवाञ्छा प्रकटयति सत्यं सुमनसे।
अर्थ, धियो पद बताता है कि बुद्धिमान को चाहिए वो वेद शास्त्रों को बुद्धि से मथ कर मक्खन के समान उत्कृष्ट तत्वों को जाने, क्योंकि शुद्ध बुद्धि से ही सत्य को जाना जा सकता है। भावार्थ, संसार में अनेक विचारधाराएं हैं, उनमें से अनेक आपस में टकराती भी हैं। एक शास्त्र के सिद्धांत दूसरे शास्त्र के विपरीत भी बैठते हैं। इसी कारण एक विद्वान या ऋषि के विचार दूसरे विद्वान या ऋषि के विचारों से पूर्णतया मेल नहीं खाते।
ऐसी स्थिति में विचलित नहीं होना चाहिए। देश, काल, पात्र और परिस्थिति के अनुसार जो बात एक समय बिल्कुल ठीक होती है, वही भिन्न परिस्थितियों में गलत भी हो सकती है। जाड़े के दिनों में जो कपड़े लाभदायक होते हैं, उनसे गर्मी में काम नहीं चलाया जा सकता। इसी प्रकार एक परिस्थिति में जो बात उचित है, वो दूसरी परिस्थिति में अनुचित हो जाती है। इसीलिए किसी ऋषि, विद्वान, नेता व शास्त्र की निंदा न करते हुए हमें उसमें से वे ही तत्व लेने चाहिए जो आज की स्थिति के अनुकूल हैं। इस उचित अनुचित का निर्णय तर्क, विवेक और न्याय के आधार पर वर्तमान परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए करना चाहिए।
यो नो वास्ति तु शक्तिसाधनचयो न्यूनाधिकश्चाथवा भागं न्यूनतमं हि तस्य विदधेमात्मप्रसादाय च। यत्पश्चादवशिष्टभागमखिलं त्यक्त्वा फलाशां हृदि तद्धीने स्वभिलाषवत्सु वितरेत् ये शक्तिहीनाः स्वयम्।
अर्थ, योनः पद का तात्पर्य है कि हमारी जो भी शक्तियां एवं साधन हैं, चाहे वे न्यून हों अथवा अधिक हों, उनके न्यून से न्यून भाग को ही अपनी आवश्यकता के लिए प्रयोग में लाएं और शेष को निस्वार्थ भाव से अशक्त व्यक्तियों को बांट दें। भावार्थ, भगवान ने मनुष्य को ज्ञान, बल तथा वैभव एक अमानत के रूप में इसलिए दिए हैं कि इन विभूतियों से सुसज्जित होकर अपने आप का मान, यश, सुख तथा पुण्य का श्रेय प्राप्त करें और इनका लाभ अधिक से अधिक मात्रा में दूसरों को उठाने दें। अपने ऐश, आराम, भोग, संचय या अहंकार की पूर्ति में इनका उपयोग नहीं होना चाहिए, वरन लोकहित के लिए, अपने से निर्बलों की सहायता के लिए इनका उपयोग किया जाना चाहिए। विद्वान, बलवान या धनवान का गौरव इसी बात में है कि उनके द्वारा कम ज्ञान वालों को, निर्धनों को ऊंचा उठाने का प्रयास किया जाए। जैसे वृक्ष, कूप, तड़ाग, उपवन, पुष्प, अग्नि, जल, वायु, बिजली आदि श्रेष्ठ समझे जाने वाले पदार्थ अपनी महान शक्तियों को लोकहित के लिए सदैव वितरित करते रहते हैं, वैसे ही हमें भी अपनी शक्तियों का जीवन निर्वाह मात्र अपने लिए रखकर शेष को जनहित के लिए समर्पित कर देना चाहिए।
प्रचोदयात् स्वं त्वितरांश्च मानवान् नरः प्रयाणाय च सत्यवर्तिनः।
कृतं हि कर्माखिलमिथ्यमङ्गिना वदन्ति धर्मम् इति हि विपश्चितः।
अर्थ, प्रचोदयात पद का अर्थ है कि मनुष्य अपने आप को तथा दूसरों को सत्य मार्ग पर चलने के लिए प्रेरणा दे। इस प्रकार किए हुए सब कामों को विद्वान लोग धर्म कहते हैं। भावार्थ, प्रेरणा संसार की सबसे बड़ी शक्ति है। इसके बिना सारी साधन सामग्री बेकार है, चाहे वो कितनी ही बड़ी क्यों ना हो। प्रेरणा से उत्साहित और प्रवृत्त हुआ मनुष्य यदि कार्य आरंभ कर देता है तो साधन अपने आप जुटा लेता है। उसे ईश्वरीय सहायताएं मिलती हैं और अनेक सहयोगी प्राप्त हो जाते हैं। इसलिए अपने आप को सन्मार्ग पर चलाने के लिए प्रेरणा तथा प्रोत्साहन प्राप्त करना चाहिए तथा दूसरों को श्रेष्ठता की दिशा में अग्रसर करने के लिए उन्हें प्रेरित करना चाहिए। वस्तुएं देकर किसी का उतना उपकार नहीं किया जा सकता। सत्कार्य के लिए प्रेरणा देना इतना बड़ा पुण्य कार्य है कि उसकी तुलना में छोटी-मोटी पुण्य क्रियाएं बहुत ही तुच्छ बैठती हैं।
गायत्री गीतां ह्येतां यो नरो वेत्ति तत्त्वतः स मुक्त्वा सर्वदुःखेभ्यः सदानन्दे निमज्जति।
अर्थात जो मनुष्य इस गायत्री गीता को भली प्रकार जान लेता है वो सब प्रकार के दुखों से छूटकर सदा आनंद मग्न रहता है। गायत्री गीता के ये चौदह श्लोक समस्त वेद शास्त्रों में भरे हुए ज्ञान का निचोड़ हैं। समुद्र मंथन से चौदह रत्न निकले थे। समस्त शास्त्रों के समुद्र का मंथन करके निकाले गए ये चौदह श्लोक रूपी चौदह रत्न हैं। जो व्यक्ति इन्हें भली प्रकार हृदयंगम कर लेता है वो कभी भी दुखी नहीं रह सकता, उसे सदा आनंद ही आनंद रहेगा। हमारे YouTube channel Shantikunj video Gayatri Parivar को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि गायत्री परिवार की विभिन्न गतिविधियों की जानकारी आपको मिलती रहे।